हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। चलिए कंटिन्यू करते हैं अपना डिस्कशन, जिसमें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Indian Agriculture के बारे में। और आज इस कोर्स का 9वां लेक्चर है, जिसमें हम लोग एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। हम लोग बात करेंगे मक्के के बारे में और जूट के बारे में। तो इस टॉपिक से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और कॉन्सेप्ट्स हो सकते हैं आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो सभी कुछ आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इस टॉपिक की थ्योरी कवर करेंगे काफ़ी अच्छे से, और फिर वीडियो के एंड में हम लोग डिस्कस करेंगे इसी थ्योरी पर बेस्ड एमसीक्यूज। क्लियर? तो बिना देरी किए शुरू करते हैं अपना डिस्कशन और बात करते हैं थ्योरी की। तो देखिए, आपको याद रखना है कि अगर आपसे कोई ये पूछता है कि मक्के की खेती की शुरुआत हुई कहाँ से है, मक्के का जन्म स्थान क्या है, तो आपको बताना है मैक्सिको। क्लियर? अब से लगभग 10,000 साल पहले मैक्सिको में मक्के की खेती की जाने लगी थी, ये आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बात करते हैं मक्के के साइंटिफिक नेम की, तो ये भी आपको याद रखना है। मक्के का जो वानस्पतिक नाम है वो है जिया मेज। क्लियर? आगे बात करें, देखिए आपको याद रखना है कि जो मक्का है वो एक C4 पौधा होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। आपको याद रखना है कि मक्का जो है एक C4 पौधा होता है। अब हम लोग बात करते हैं कि भाई ये C4 पौधा होता क्या है, ठीक है, इसको समझते हैं। तो देखिए, आपको पता है कि जो पौधे होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपने भोजन का निर्माण करते हैं। ठीक है, तो इसी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के आधार पर पौधों को हम लोग कुछ भागों में बांट सकते हैं, जैसे कि C3 पौधे होते हैं, C4 पौधे और कैम पौधे। इनमें से जो कैम पौधे हैं इनके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, लेकिन ये जो C3 और C4 पौधे हैं इनको जरा अच्छे से समझते हैं। देखिए, बात करते हैं C3 और C4 पौधों के बारे में। आपको पता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के बारे में। इसमें होता क्या है, इसमें सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, सनलाइट की प्रेजेंस में जो पौधा है वो एनवायरनमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ग्रहण करता है और जड़ों के द्वारा जल को अवशोषित करता है। क्लियर? और पौधों की हरी पत्ती में होता है क्लोरोफिल, तो उसकी प्रेजेंस में पौधा जो है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करता है और अपना भोजन बनाता है। देखिए क्या बनाता है, ये बनाता है कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज बनाता है। क्लियर? और ऑक्सीजन को एनवायरनमेंट में रिलीज करता है, राइट। तो ये होता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में। अब ये जो क्रिया है ये अलग अलग पौधों में अलग अलग प्रकार से होती है। इसी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के आधार पर यहाँ पर हम लोग पौधों को दो भागों में बांटकर देखेंगे। कौन कौन से? C3 और C4 पौधे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं C3 पौधों के बारे में। देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया कि फोटोसिंथेसिस में जो पौधा है वो एनवायरनमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करता है। ठीक है, तो ये जो C3 plants होते हैं इनमें कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करने वाला जो एंजाइम होता है उसका नाम है रुबिस्को एंजाइम। तो इस एंजाइम का नाम आपको याद रखना है, ये होता है C3 पौधों में, जिसका काम क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करना। अब C3 plants की जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है उसमें उत्पाद क्या बनता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें जो उत्पाद बनता है वो बनता है 3 कार्बन वाला। क्लियर। इसी कारण से इनको बोला जाता है C3 plant. ये जो 3 कार्बन वाला उत्पाद है, प्रोडक्ट है, इसका नाम भी आपको याद रखना है। इसका नाम है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, राइट। इसका केमिकल फॉर्मूला आप देखिए, इसमें है 3 कार्बन, 1 2 3। क्लियर। तो फॉस्फोग्लिसरिक एसिड में 3 कार्बन होते हैं, इसी कारण से इस प्रकार की प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करने वाले पौधों को कहा जाता है C3 पौधे। ये आपको याद रखना है। अब बात करते हैं एग्जाम्पल्स की कि कौन कौन से पौधे जो हैं वो C3 plants की श्रेणी में आते हैं। तो आपको याद रखना है चावल, राई, टमाटर, बैंगन, गेहूं, सूरजमुखी, सोयाबीन, आम, मूंगफली, आलू और जौ, और भी बहुत सारे पौधे हैं। ये सारे पौधे जो हैं वो C3 पौधे होते हैं। अब हम लोग बात करते हैं C4 पौधों की। देखिए C4 पौधों में जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है वो थोड़ी अलग होती है। देखिए होता क्या है, इनमें जो कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करने वाला एंजाइम होता है वो अलग होता है। उसका नाम देखिए क्या है, उसका नाम है पेप्केज एंजाइम। तो ये आपको याद रखना है। C3 पौधों में होता है रुबिस्को एंजाइम और C4 पौधों में होता है पेप्केज एंजाइम। क्लियर। और यहाँ पर जो उत्पाद बनता है वो 4 कार्बन वाला बनता है, इसी कारण से इन पौधों को कहा जाता है C4 पौधे। ये जो 4 कार्बन वाला उत्पाद है इसका नाम भी आपको याद रखना है, इसका नाम है ऑक्सैलो एसीटेट। क्लियर। यहाँ पर इसका केमिकल फॉर्मूला आप देख सकते हैं, इसमें 4 कार्बन होते हैं, 1 2 3 4। क्लियर। तो ऐसे पौधे जिनमें जो उत्पाद है वो 4 कार्बन वाला ऑक्सैलो एसीटेट बनता है उनको कहा जाता है C4 पौधे, ये आपको याद रखना है। और जिनमें 3 कार्बन वाला फॉस्फोग्लिसरिक एसिड ये बनता है उनको कहा जाता है C3 पौधे। बात करते हैं C4 पौधों के एग्जाम्पल्स की, तो आपको याद रखना है गन्ना, मक्का, ज्वार और बाजरा। और भी बहुत सारे हैं लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, इनके नाम आपको याद रखने हैं। गन्ना, मक्का, ज्वार, बाजरा, ये पौधे जो हैं C4 पौधे होते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बेसिक डिफरेंस बताने की कोशिश की आपको C3 plants और C4 plants के बीच में। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि जो मक्का होता है वो भी एक C4 पौधा है। आगे बात करें, देखिए आपको याद रखना है कि मक्का को कहा जाता है अनाजों की रानी, और मक्का के लिए जो सबसे अच्छी मिट्टी होती है वो होती है दोमट मिट्टी, ये भी आपको याद रखना है। अब हम लोग बात करते हैं भारत में मक्के की खेती की। देखिए भारत में जो मक्के की खेती की शुरुआत हुई है वो हुई है 15वीं सदी में, राइट। पुर्तगालियों के द्वारा जो है भारत में मक्के की खेती की शुरुआत की गई थी, आपको याद रखना है। ठीक है, इसके विपरीत अगर हम लोग बात करें गेहूं, जौ और चावल की खेती की, तो इनकी खेती जो है भारत में प्राचीन काल से की जा रही है, आपको याद रखना है। आगे बात करें, देखिए आपको याद रखना है कि मक्के में 79% कार्बोहाइड्रेट, 5% प्रोटीन और 5% वसा होती है। ठीक है, मक्के की प्रोटीन को कहा जाता है जीन, ये भी आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि मक्के की प्रोटीन को जीन कहा जाता है। ठीक है, आगे बात करें, देखिए अगर हम लोग बात करें धान्य फसलों की, तो सभी धान्य फसलों के मुकाबले जो मक्का है उसमें स्टार्च की मात्रा जो है वो सबसे ज़्यादा होती है, याद रखना है। मक्के से जो है अल्कोहल बनाया जाता है जिसका प्रयोग बायोडीजल के उत्पादन के लिए किया जाता है, आपको याद रखना है। और बायोडीजल जो है वो डीजल का एक विकल्प है। क्लियर। आगे बात करें, देखिए आपको याद रखना है कि विश्व में मक्के का सबसे बड़ा आयातक राष्ट्र कौन सा है, तो मैक्सिको है। और निर्यातक राष्ट्र सबसे बड़ा कौन सा है, तो यूएसए है। क्लियर। मैक्सिको जो है वो सबसे ज़्यादा मक्के को इंपोर्ट करता है, उसका आयात करता है, याद रखना आपको। और यूएसए जो है मक्के का सबसे ज़्यादा निर्यात करता है, उसका एक्सपोर्ट करता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। बात करें भारत की, तो देखिए आपको याद रखना है कि विश्व मक्का उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, भारत का स्थान है 7वां, याद रहेगा आपको। आगे बात करते हैं, देखिए मक्का जो है वो एक उभय लिंगाश्रयी पौधा है, मोनोसियस प्लांट है। अब ये मोनोसियस प्लांट क्या होता है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए इस प्रकार के जो पौधे होते हैं उन पर नर और मादा दोनों पुष्प होते हैं। आपको पता है कि जो पुष्प होता है वो पौधे का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है वो दो प्रकार का हो सकता है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और दूसरा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो उसी आधार पर पुष्प जो है वो दो प्रकार के हो सकते हैं, नर पुष्प और मादा पुष्प। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ऐसे पौधों की जिन पर नर और मादा पुष्प जो हैं वो दोनों होते हैं। उस प्रकार के पौधों को कहा जाता है उभय लिंगाश्रयी पौधा या फिर मोनोशियस प्लांट। आगे बात करें, देखिए मक्के का जो नर पुष्प होता है उसको कहा जाता है टेसल। क्लियर। और पौधे से टेसल को हटाने की जो प्रक्रिया होती है उसको कहा जाता है डीटेसलिंग। क्लियर। और जो मक्के का मादा पुष्प होता है उसको कहा जाता है सिल्क या स्टाइल। स्टाइल जो है एक लंबा सा सिल्क जैसा फिलामेंट होता है, एक धागे नुमा संरचना होती है, आपको याद रखना है। ठीक है, इधर देखिए यहाँ पर ये जो मक्के का ऊपरी हिस्सा है ये है मक्के के पौधे का नर पुष्प जिसको टेसल कहा जाता है। इसी को यहाँ जूम करके दिखाया गया है। टेसल पर ही होते हैं एंथर्स, एंथर्स मतलब परागकोश, जिसके अंदर होते हैं पोलेंस मतलब परागकण। ये जो देख रहे हैं यहाँ पर ये है टेसल के अंदर जो परागकोश है वो, क्लियर, और इन्हीं के अंदर होते हैं परागकण। यहाँ पर नीचे देखिए ये है मक्के के पौधे का मादा पुष्प, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है जिसको सिल्क कहा जाता है। आगे बात करें, देखिए मक्के में स्वपरागण, सेल्फ पोलिनेशन और परपरागण, क्रॉस पोलिनेशन दोनों हो सकते हैं। अभी इनके बारे में समझते हैं कि भाई ये स्वपरागण और परपरागण ये होते क्या हैं, तब जाकर आपको अच्छे से समझ में आएगा।
तो मोनोशियस प्लांट के बारे में आपको पता चला, ये उस प्रकार के पौधे होते हैं जिन पर नर पुष्प और मादा पुष्प एक साथ होते हैं, ठीक है। बात करें इनके उदाहरणों की तो आपको याद रखना है लौकी, कद्दू, खीरा और मक्का, ठीक है। तो मक्का के बारे में आपको याद रखना है कि मक्का जो है एक मोनोशियस प्लांट है। क्यों? क्योंकि मक्के के पौधे पर नर पुष्प और मादा पुष्प एक साथ होते हैं, ठीक है। एक दूसरे प्रकार के पौधे होते हैं जिनको कहा जाता है एक लिंगाश्रयी पौधे, या फिर इंग्लिश में इनको कहा जाता है डायोसियस प्लांट। अब ये किस प्रकार के पौधे होते हैं? देखिए इनमें क्या होता है कि किसी एक पौधे पर केवल मादा पुष्प होते हैं और उसी जाति के दूसरे पौधे पर होते हैं नर पुष्प, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि नर और मादा पुष्प जो हैं दो भिन्न भिन्न पौधों पर होते हैं। उस प्रकार के पौधों को बोला जाता है डायोसियस प्लांट्स या फिर एक लिंगाश्रयी पौधे। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। बात करें इसके उदाहरणों की तो उनमें शामिल है पपीता, सहतूत और भांग के पौधे। अब हम लोग बात करते हैं स्वपरागण की और परपरागण की। देखिए पौधों में जो रिप्रोडक्शन है वो दो प्रकार से हो सकता है। एक तरीका है स्वपरागण के द्वारा और दूसरा है परपरागण के द्वारा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं स्वपरागण की, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सेल्फ पोलिनेशन। अब देखिए इसमें क्या होता है, इस इमेज पर आपको ध्यान देना है। मैंने आपको बताया कि जो पुष्प है वो पौधे का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है और वो दो प्रकार का हो सकता है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और दूसरा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो देखते हैं, देखिए यहाँ पर ये जो एंथर है ये है परागकोश, हिंदी में बोलते हैं इसको परागकोश। ये क्या है? ये होता है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। और देखिए यहाँ पर ये जो स्टिग्मा है इसको हिंदी में बोलते हैं वर्तिकाग्र, ये होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, ठीक है। तो होता क्या है, ये जो परागकोश है इसके अंदर होते हैं पोलेंस, मतलब परागकण। तो स्वपरागण में देखिए क्या होता है, स्वपरागण में जो परागकण होते हैं वो परागकोश से उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं या फिर उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं, ठीक है। तो क्या बताया मैंने आपको कि स्वपरागण में एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर या फिर उसी पौधे के किसी दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं और रिप्रोडक्शन का प्रोसेस शुरू होता है। तो ये होता है स्वपरागण में, आपको याद रखना है। बात करें परपरागण की, क्रॉस पोलिनेशन की। देखिए इसमें क्या होता है, इसमें किसी पुष्प के परागकण उसके परागकोश से निकलकर उसी जाति के दूसरे पौधे के किसी पुष्प के स्टिग्मा पर वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं, ठीक है, और रिप्रोडक्शन का प्रोसेस शुरू होता है, ठीक है। तो क्या बताया मैंने आपको, परपरागण में देखिए क्या होता है कि एक पुष्प के परागकण उसी जाति के किसी दूसरे पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं। तो ये होता है क्रॉस पोलिनेशन में। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा।
तो देखिए मैंने आपको बताया उभय लिंगाश्री पौधे के बारे में, मोनोशियस प्लांट के बारे में। इनमें क्या होता है, इनमें जो नर पुष्प है और मादा पुष्प है ये दोनों एक साथ एक ही पौधे पर उपस्थित होते हैं, ठीक है। तो इनमें क्या होगा, इनमें स्वपरागण और परपरागण ये दोनों हो सकते हैं। लेकिन जो एक लिंगाश्री पौधे हैं, जो डायोसियस प्लांट हैं, इनमें केवल परपरागण ही हो सकता है, केवल क्रॉस पोलिनेशन ही हो सकता है। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। तो देखिए आपको याद रखना है कि जो मक्के का पौधा होता है, चूंकि वो एक उभय लिंगाश्री पौधा है, मोनोशियस प्लांट है, तो उसमें स्वपरागण और परपरागण ये दोनों हो सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं मक्के में लगने वाले प्रमुख रोगों की। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी आपको याद रखना है। देखिए मक्के के जो प्रमुख रोग हैं उनमें शामिल है पर्ण अंगमारी, जिसको लीफ ब्लाइट कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। स्टोक रूट जो कि कवक द्वारा लगता है, मोज़ेक और रोमिल मृदुल रोग। तो ये मक्के के कुछ प्रमुख रोग हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। आगे बात करें मक्के की प्रमुख प्रजातियों की, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में भी आपको याद रखना है। देखिए मक्के की जो प्रमुख प्रजाति हैं उनमें शामिल है रत्ना, गंगा, संगम, रंजीत, दक्कन, जवाहर, विक्रम, लक्ष्मी, कंचन, विजय, अंबर, शक्ति, तरुण, रंजीत, शक्तिमान 1 और शक्तिमान 2। तो इनके नाम भी आपको याद रखना है, यहाँ से बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है। आगे बात करें, देखिए कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं मक्के के बारे में आपको याद रखने हैं। मक्का जो है वो वर्ष भर बोई जाने वाली फसल है, मतलब मक्के की खेती जो है वो खरीफ, रबी और जायद, इन तीनों ऋतुओं में उसकी खेती की जा सकती है, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बात करें, देखिए उत्तर भारत में जो मक्के की खेती है वो खरीफ में की जाती है, आपको याद रखना है। और बात करें दक्षिण भारत की, तो देखिए दक्षिण भारत में जो मक्के की बुआई है वो की जाती है अप्रैल और अक्टूबर महीने में। आगे बात करें, देखिए रबी की फसल के रूप में जो मक्के की खेती है वो की जाती है बिहार में, और बिहार में मक्के की एक किस्म उगाई जाती है जिसका नाम है लक्ष्मी, तो ये भी आपको याद रखना है। आगे बात करें, देखिए दक्षिण भारत के लिए मक्के की जो उपयुक्त किस्म है वो कौन कौन सी है, वो है रंजीत और दक्कन, तो इन दोनों के नाम आपको याद रखने हैं। आगे बात करें, देखिए दक्कन जो किस्म है मक्के की, इसकी खेती रबी और खरीफ दोनों समय में की जा सकती है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये कुछ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं मक्के के बारे में, ये बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं रैंकिंग्स की कि भारत के कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा मक्के का उत्पादन किया जाता है, उसको देखते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मक्का उत्पादन की। तो मक्का उत्पादन की रैंकिंग आपको याद रखनी है कर्नाटक, मध्य प्रदेश और बिहार। कर्नाटक में मक्के का सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है, उसके बाद मध्य प्रदेश में, उसके बाद बिहार में, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं मक्का उत्पादन की। मक्का उत्पादन में नंबर 1 स्थान पर है कर्नाटक राज्य, दूसरे स्थान पर है मध्य प्रदेश राज्य और तीसरे स्थान पर है बिहार। क्लियर। तो ये रैंकिंग आपको याद रखनी है।
अब हम लोग बात करते हैं मक्का क्षेत्रफल के बारे में कि क्षेत्रफल के हिसाब से कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा मक्का उगाई जाती है। तो उनकी रैंकिंग ये है: मध्य प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र। मध्य प्रदेश में क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे ज़्यादा मक्का उगाई जाती है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश नंबर 1 स्थान पर है मक्का क्षेत्रफल के हिसाब से, नंबर 2 स्थान पर है कर्नाटक राज्य और नंबर 3 पर है महाराष्ट्र। क्लियर। तो ये रैंकिंग भी आपको याद रखनी है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं मक्के की रैंकिंग की वर्ल्ड में कि विश्व में क्या स्थान है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मक्का उत्पादन के बारे में। तो देखिए मक्का उत्पादन को लेकर जो यूएसए है वो नंबर 1 स्थान पर है, क्लियर, और जो चाइना है वो नंबर 2 स्थान पर है। तो ये आपको याद रखना है। आगे बात करें मक्का क्षेत्रफल की, तो देखिए मक्का क्षेत्रफल को लेकर जो चाइना है वो नंबर 1 स्थान पर है और यूएसए जो है वो नंबर 2 स्थान पर है। तो ये रैंकिंग्स आपको याद रखनी है। अब हम लोग बात करते हैं मक्का उत्पादकता की। तो देखिए मक्का उत्पादकता को लेकर जो यूएसए है वो नंबर 1 स्थान पर है और जो टर्की है वो नंबर 2 स्थान पर है। तो ये भी आपको याद रखना है, राइट। तो देखिए यहाँ पर मक्का से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, कॉन्सेप्ट्स हो सकते थे आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो सभी कुछ हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अब हम लोग बात करते हैं जूट के बारे में, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको जानते हैं। देखिए आपको याद रखना है कि जो जूट है वो टिलियसी कुल का पौधा है, क्लियर। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसके बारे में भूलना नहीं है। बात करें इसके जन्म स्थान की, तो इसका जन्म स्थान है अफ्रीका व भारत, ये भी आपको याद रखना है। आगे बात करें, देखिए कपास के बाद जो दूसरी प्रमुख रेशे वाली फसल है वो है जूट, राइट। कपास सबसे प्रमुख रेशे वाली फसल है और उसके बाद दूसरी प्रमुख रेशे वाली फसल है जूट, ये आपको याद रखना है। आगे बात करें, देखिए एक संस्थान है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसका नाम आपको याद रखना है, केंद्रीय जूट अनुसंधान। ये कहाँ पर है? ये है बैरकपुर में, पश्चिम बंगाल में, भूलना नहीं है इसके बारे में। आगे बात करें, देखिए जूट का जो पौधा होता है उससे रेशे को निकाला जाता है अपगलन विधि के द्वारा, क्लियर। तो अपगलन विधि के द्वारा जूट के पौधे से रेशे को अलग किया जाता है, ये आपको याद रखना है। अब हम लोग बात करते हैं कि जूट की खेती करने के लिए जो अनुकूल जलवायु परिस्थितियां होती हैं वो क्या हैं। तो देखिए उनको देख लेते हैं एक बार। आपको याद रखना है कि जूट की खेती करने के लिए जो अनुकूल जलवायु चाहिए होती है वो है उष्णार्द्र, उष्ण और आर्द्र जलवायु की जरूरत पड़ती है, ठीक है। बात करें तापमान की, तो तापमान की जरूरत पड़ती है लगभग 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की। और बात करें वर्षा की, तो 200 से लेकर 250 सेंटीमीटर वर्षा की जरूरत पड़ती है, क्लियर। बात करें उपयुक्त मिट्टी की कि जूट की खेती करने के लिए जो उपयुक्त मिट्टी है वो कौन सी है, तो वो है जलोढ़ीय मिट्टी। और जलोढ़ीय मिट्टी भी कौन सी? नवीन जलोढ़ीय मिट्टी, नई जलोढ़ीय मिट्टी। आगे बात करें, देखिए इसकी खेती के लिए तेज धूप जो होती है वो अच्छी होती है। और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में आपको याद रखना है कि जूट को भारत का स्वर्णिम तंतु कहा जाता है। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, आपको भूलना नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं जूट की रैंकिंग्स की और देखते हैं कि भारत के कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा जूट उत्पादन किया जाता है। तो यहाँ पर हम लोग तीन चीज़ों के बारे में बात करेंगे, जूट उत्पादन, जूट क्षेत्रफल और जूट उत्पादकता। ठीक है, तो देखिए इन तीनों को लेकर एक ही रैंकिंग है और वो क्या है, वो है पश्चिम बंगाल, बिहार और असम। तो इसका मतलब ये हुआ कि जूट उत्पादन, जूट क्षेत्रफल और जूट उत्पादकता, इनको लेकर पश्चिम बंगाल जो है वो नंबर 1 स्थान पर है, उसके बाद नंबर आता है बिहार का और उसके बाद असम का। ठीक है, तो ये रैंकिंग आपको याद रखनी है। नंबर 1 स्थान पर है पश्चिम बंगाल, जूट की यहाँ पर बात हो रही है। दूसरे स्थान पर है बिहार और तीसरे स्थान पर है असम। क्लियर। अब हम लोग बात करते हैं जूट की रैंकिंग्स की वर्ल्ड में कि विश्व में क्या रैंकिंग है जूट की, उसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जूट उत्पादन और जूट क्षेत्रफल की। तो देखिए जूट उत्पादन और जूट क्षेत्रफल को लेकर एक ही रैंकिंग है, वो क्या है, इन दोनों को लेकर जो भारत है वो नंबर 1 स्थान पर है और जो बांग्लादेश है वो नंबर 2 स्थान पर है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि जूट उत्पादन और जूट क्षेत्रफल को लेकर भारत नंबर 1 स्थान पर है और बांग्लादेश नंबर 2 स्थान पर है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं जूट उत्पादकता की। तो देखिए जूट उत्पादकता को लेकर जो चीन है वो नंबर 1 स्थान पर है और चीन के बाद नंबर आता है भारत का। भारत जो है वो नंबर 2 स्थान पर है। तो ये रैंकिंग आपको याद रखनी है। एक बात मैं आपको बता देता हूँ जो कि आपको याद रखनी है, वो ये है, देखिए ये जितनी भी रैंकिंग्स हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, इससे पहले जितनी भी डिस्कस करी है, आज जितनी भी करी है और आने वाले डिस्कशन में जितनी भी करेंगे, ठीक है, पहली बात तो ये कि जितनी भी रैंकिंग्स हैं ये लेटेस्ट रैंकिंग है, अभी के लिए ये सारे के सारे रैंकिंग्स बिल्कुल लेटेस्ट है। और चूंकि आप जानते हैं ये जितनी भी रैंकिंग्स हैं ये टाइम टू टाइम बदलती रहती हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, जब भी ये रैंकिंग बदलेगी, अभी के लिए तो बिल्कुल लेटेस्ट है, इस चीज़ को लेकर आप बिल्कुल श्योर रहो, लेकिन ये जब भी अपडेट होंगी तो मैं क्या करूँगा, इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद में ये सारी की सारी रैंकिंग जो हैं एक सेपरेट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। और जब भी ये रैंकिंग्स अपडेट होगी तो मैं केवल उसी वीडियो को अपडेट करूंगा। तो आपको क्या करना है, आपको थ्योरी इस कोर्स को देख के कवर करनी है काफ़ी अच्छे से। और रही बात रैंकिंग्स की, अभी के लिए यही वाली रैंकिंग्स याद करो और जब भी ये अपडेट होगी तो मैं केवल उसी वीडियो को अपडेट कर दूंगा, आपको जाकर वही वाली वीडियो देख लेनी है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हमारा जो थ्योरी वाला सेक्शन था वो कंप्लीट होता है। हम लोगों ने मक्का और जूट के बारे में काफ़ी अच्छे से डिस्कस कर लिया है। इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते थे आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो सभी कुछ हम लोगों ने कवर कर लिया है। मुझे उम्मीद है कि आपको चीज़ें याद हुई होंगी। अब हम लोग डिस्कस करते हैं इसी थ्योरी पर बेस्ड जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं उनको। ठीक है, चलिए एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 की बात करते हैं। देखिए आपको बताना है कि भारत का सर्वाधिक पटसन जूट उत्पादक राज्य कौन सा है। देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको वीडियो को पॉज करना है पहले ये सारे क्वेश्चन खुद से ट्राई करने हैं, इनके आंसर खुद से निकालने हैं और उसी के बाद अपना आंसर मेरे आंसर से मैच कराना है, ठीक है। तो इस प्रकार से सारे क्वेश्चन आपको सोल्व करने हैं, तभी जाकर आपको इस डिस्कशन का अच्छे से फायदा होगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 का जो आंसर है वो है ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल राज्य जो है वो सबसे बड़ा जूट उत्पादक राज्य है पूरे भारत में। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं, भारत में जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल है, तो आपको राज्य का नाम बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा पश्चिम बंगाल, ऑप्शन बी। क्लियर। तो वो रैंकिंग आपको याद रखनी है, पश्चिम बंगाल, बिहार और असम। क्लियर। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं, निम्नलिखित में कौन सा समूह रेशे वाली फसलों से संबंधित है? तो यहाँ पर आपको रेशे वाली फसलों के बारे में बताना है। तो देखिए यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। क्लियर। कपास, जूट और सनई ये जो होती हैं ये रेशे वाली फसलें होती हैं, आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की, भारत में जूट उद्योग प्रमुखतः केंद्रित है, तो कौन से राज्य में केंद्रित है जूट उद्योग, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए जूट उद्योग जो है वो पश्चिम बंगाल में केंद्रित है, ऑप्शन डी जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 की बात करते हैं, वर्ष भर बोए जाने वाली फसल कौन सी है? तो इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। देखिए वर्ष भर बोए जाने वाली फसल है मक्का। क्लियर। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, मक्का। क्वेश्चन नंबर 6 की बात करते हैं, गंगा के निचले मैदानों की यह विशेषता है कि यहाँ वर्ष भर जलवायु उच्च तापमान के साथ आर्द्र बनी रहती है। इस क्षेत्र के लिए निम्नलिखित फसलों के युग्मों में से कौन सा युग्म सबसे उपयुक्त है? तो आपको बताना है उन फसलों के बारे में जिनके लिए उच्च तापमान और आर्द्र जलवायु की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा धान व जूट। क्लियर। तो ऑप्शन सी सही होगा, धान और जूट। इन दोनों फसलों की अच्छी खेती करने के लिए उच्च तापमान और आर्द्र जलवायु की जरूरत पड़ती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 की बात करते हैं, मक्के की खेती की जा सकती है, ठीक है। तो आपको बताना है कि मक्के की खेती कब की जा सकती है। तो देखिए मक्के की खेती जो है खरीफ के मौसम में भी हो सकती है, रबी के मौसम में भी हो सकती है और जायद के मौसम में भी हो सकती है। तो वर्ष भर जो है मक्के की खेती की जा सकती है, आपको याद रखना है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए मैं आपको रिमाइंड करा देता हूँ, आपको केवल वीडियो देखनी ही नहीं है, आपको वीडियो पॉज करके क्वेश्चन सोल्व करने हैं, राइट। क्वेश्चन नंबर 8 की बात करते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, मक्का का मंड के उत्पादन के लिए प्रयोग किया जा सकता है, मंड मतलब स्टार्च। कथन 2 है, मक्का से निष्कर्षित तेल जैव डीजल के लिए फीड स्टॉक हो सकता है, ठीक है। तो देखना है सही है कि नहीं है। और कथन 3, मक्का के प्रयोग से अल्कोहली पेय उत्पन्न किया जा सकता है, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, कौन सा गलत है। तो जो पहला स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है, मक्का से जो है स्टार्च का उत्पादन किया जा सकता है, आपको याद रखना है। और जो स्टेटमेंट 3 है ये भी बिल्कुल सही है, मक्का से जो है अल्कोहल बनाया जा सकता है। और स्टेटमेंट 2 भी बिल्कुल सही है, मक्का से जो अल्कोहल बनाया जाता है उसका प्रयोग जैव डीजल बनाने के लिए किया जा सकता है। तो यहाँ पर तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं। इनके बारे में थ्योरी वाले सेक्शन में हम लोगों ने काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया था। तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, 1, 2 और 3, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 की बात करते हैं, मक्का की फसल की पकने की अवधि कितनी है। देखिए मक्का की फसल की पकने की अवधि जो होती है वो होती है लगभग 110-120 दिन के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी 110 दिन। क्लियर, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा C4 पौधा है? इसके बारे में काफ़ी अच्छे से मैंने आपको समझाया था कि C4 पौधा होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? यहाँ पर आंसर होगा मक्का, ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं, शक्तिमान 1 और शक्तिमान 2 आनुवंशिक परिवर्तित फसलें हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं किसकी, ये आपको बताना है। तो शक्तिमान 1 और शक्तिमान 2 ये जो हैं ये मक्का की किस्में हैं, आपको याद रखना है। यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मक्का की। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 12 की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समझा जाता है? ठीक है, तो देखिए फसल चक्र के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं अपने पहले वाले डिस्कशन में, अगर आपने नहीं देखा है तो आपको पहले वाले डिस्कशन जाकर देख लेने हैं, ठीक है। पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए जो सबसे अच्छा फसल चक्र है वो होता है धान, मक्का और गेहूँ, ठीक है। धान, मक्का और गेहूँ, धान के बाद मक्का और उसके बाद गेहूँ, ये वाला जो फसल चक्र है ये पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए उपयुक्त फसल चक्र होता है, आपको याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 की बात करते हैं, भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके मक्का उत्पादन के अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, ठीक है। तो पहला दिया हुआ है आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक और मध्य प्रदेश, ठीक है। तो देखिए मक्का उत्पादन वाली रैंकिंग आपको याद रखनी है, मैंने आपको बताई थी कि मक्का उत्पादन की रैंकिंग क्या है। कर्नाटक राज्य नंबर 1 पर है मक्का उत्पादन को लेकर, उसके बाद मध्य प्रदेश राज्य और उसके बाद बिहार, ठीक है। तो वो वाली रैंकिंग आपको याद रखनी है, उसी से ये क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो कर्नाटक जो है नंबर 1 पर होगा, उसके बाद में मध्य प्रदेश नंबर 2 पर और नंबर 3 पर आएगा बिहार और सबसे बाद में यहाँ पर होगा आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर होगा 3, 4, 2 एंड 1। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा 3, 4, 2, 1। क्लियर। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों ने सारे एमसीक्यू भी डिस्कस कर लिए हैं। अब आपको कमेंट करके ये बताना है कि आपके कितने एमसीक्यू सही हुए हैं। आपको कमेंट जरूर करनी है, इससे दो फायदे होंगे। एक तो आपको पता चलेगा कि आप कितने सोल्व कर पा रहे हैं एमसीक्यूज, दूसरा मुझे पता चलेगा कि इस थ्योरी से आप कितने क्वेश्चन जो हैं वो सोल्व कर पा रहे हैं। आप एक और काम कर सकते हैं, इस टॉपिक के और कहीं से एमसीक्यू लगा सकते हैं, देख सकते हैं कि आप वहां से भी कितने क्वेश्चन सोल्व कर पा रहे हैं, ठीक है। तो आपको कमेंट करनी है आप यहाँ से कितने क्वेश्चन सोल्व कर पाए हैं। तो इस डिस्कशन में इतना ही, जिसमें आज हम लोगों ने मक्का के और जूट के बारे में बात करी है। इनसे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते थे आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो सभी कुछ हम लोगों ने कवर किया है। इससे बाहर आपके एग्जाम में कुछ जाने वाला नहीं है, आपको इसको पूरा पक्का कर लेना है, ठीक है। तो इस डिस्कशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.